हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हमारी हिस्ट्री की एमसीक्यू सीरीज का 46 पार्ट है। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। शिवाजी ने मजबूत नौसेना का गठन किया था। शिवाजी का सर्वप्रथम नौसैनिक बेड़ा कहाँ स्थापित था? कोलाबा में। किसने प्रतिनिधि पद का सर्जन किया जो पदक्रम में पेशवा से भी ऊपर था? राजा राम ने। शिवाजी के बाद क्रमशः दूसरा छत्रपति एवं दूसरा पेशवा कौन बना? संभाजी दूसरा छत्रपति था और दूसरा पेशवा कवि कलश था। सुमेलित करें। सूची एक में छत्रपति हैं और सूची दो में शासनकाल है। संभाजी का 1680 से नवासी तक, राजा राम का नवासी से 1700 तक, ताराबाई का 1700 से 1708 तक और साहू प्रथम का 1708 से सत्रह सौ उनचास तक। तो इसका आंसर होगा एक, दो, तीन, चार। कोड देखते हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। किस मराठा शासक के शासनकाल को पेशवाओं के शासनकाल के नाम से जाना जाता है? साहू के। मराठा मंडल या मराठा राज्य संघ की स्थापना किस पेशवा के समय हुई? बालाजी विश्वनाथ के। मुगलों एवं मराठों के बीच हुई 1719 ईस्वी की संधि को रिचर्ड टेम्पल ने मराठा साम्राज्य का मैग्ना कार्टा कहा है। यह संधि बालाजी विश्वनाथ एवं सैयद बंधुओं ने किसके नाम पर की? मराठा छत्रपति साहू एवं मुगल बादशाह रफ़ी उद रजात के। मराठा साम्राज्य की सबसे बहादुर महिला कौन थी? ताराबाई। वह अंतिम छत्रपति कौन था जिसने संपूर्ण अधिकारों का भोग किया और जिसके बाद मराठा छत्रपति नाम के राजा रह गए और धीरे धीरे सारी शक्ति पेशवा के हाथ में चली गई? साहू प्रथम के। यही समय है जब हम विदेशियों मुगलों को अपने देश से निकालकर अमर कीर्ति का अर्जन कर सकते हैं। यदि हम इस सूख रहे पुराने वृक्ष के तने पर आघात करेंगे तो उसकी शाखाएं अपने आप ही गिर जाएंगी। यह किसने कहा? बालाजी बाजीराव प्रथम ने। किसे लड़ाकू पेशवा और हिंदू शक्ति का अवतार कहा जाता था? बाजीराव प्रथम को। निम्न में से किसने पुर्तगालियों से सालसेट एवं बेसिन के द्वीपों को छीना? बाजीराव प्रथम ने। किस पेशवा ने मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला को मराठा शक्ति की एक झलक दिखाने के लिए सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में दिल्ली पर आक्रमण किया और मोहम्मद शाह को मालवा की सूबेदारी पेशवा के नाम करने के लिए विवश किया? बाजीराव प्रथम ने। किसके समय में मराठा शक्ति अपने चरम उत्कर्ष पर पहुंची तथा साथ ही मराठा शक्ति का पतन भी आरंभ हुआ? बालाजी बाजीराव के।
पेशवा बाजीराव एवं छत्रपति रामराजा के बीच हुए सनगोला संधि 1750 ईस्वी के संबंध में क्या सत्य है? ऑप्शन देखते हैं। यह संधि पूना सम्मेलन में सभी प्रमुख मराठा सरदारों की उपस्थिति में किया गया। यह सही है। छत्रपति राम राजा द्वारा संगोला नामक दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने के कारण यह सनगोला संधि कहलाया। यह भी सही है। केंद्रीय सरकार का पूरा दफ्तर सतारा से पुनः कर दिया गया एवं पेशवा राज्य का सर्वेसर्वा बन गया। यह भी सही है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, उपर्युक्त में से सभी। किस मराठा सरदार ने पूर्व में बंगाल, बिहार, उड़ीसा में 1741 से इक्यावन के बीच मराठा शक्ति का प्रसार किया और बंगाल के नवाब अली वर्दी खां को संधि करने पर विवश किया? रघुजी भोसले ने। किस मराठा सरदार ने सत्रह सौ अट्ठावन से उनसठ में पंजाब विलय किया? रघुनाथ राव ने। किसने दिल्ली में मुगल बादशाह की सहायता के लिए रखे गए अपनी सेना का वेतन चुकाने के लिए दिल्ली के दीवाने आम की छत से चांदी निकलवा ली? सदाशिव राव भाऊ ने। दो मोती जल में घुल गए, सोने की सत्ताईस मोहरें खोई गई, चांदी और तांबे की जो हानि हुई उसका कोई अनुमान नहीं लगाया जा सकता। यह किससे संबंधित है? पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेना के विनाश से। पानीपत के तृतीय युद्ध में मारे जाने वाले दो महत्वपूर्ण सैन्य सरदार थे विश्वास राव एवं सदाशिव राव भाऊ। किस इतिहासकार ने कहा पानीपत का तृतीय युद्ध एक निर्णायक युद्ध था, मराठा सेना की मुकुटमणि वहीं गिर गई थी और इस युद्ध के पश्चात मराठों के अखिल भारतीय साम्राज्य के स्वप्न नष्ट हो गए? जदुनाथ सरकार ने। शिवाजी के बाद किसने गुरिल्ला युद्ध का संचालन किया? बाजीराव प्रथम ने। किस मराठा पेशवा को मैकियावेली कहा जाता था? नाना फडणवीस को। निम्न में से किसने पानीपत के तृतीय युद्ध में संगठित मराठा सेना का नेतृत्व किया? सदाशिव राव भाऊ ने। पानीपत के तृतीय युद्ध के परिणामों से पेशवा बालाजी बाजीराव को गहरा आघात लगा, जिसकी मृत्यु हो गई। बालाजी बाजीराव के बाद बने पेशवाओं को कालक्रम अनुसार सजाइए। इनमें पहले माधवराव, फिर नारायण राव, फिर माधवराव नारायण और फिर बाजीराव द्वितीय। तो इसका आंसर होगा एक दो तीन चार। कूट देखते हैं, ऑप्शन ए राइट आंसर है। वर्ष सत्रह सौ इकहत्तर में दिल्ली की गद्दी पर शाह आलम द्वितीय को पुनर्स्थापित करने वाला मराठा सरदार था महादाजी सिंधिया। किसे अंतिम महान पेशवा कहा जाता है? माधव राव को। किस पेशवा के अबोध होने के कारण मराठा राज्य की देखरेख बड़ा भाई या बार भाई नाम की बारह सदस्यों की एक परिषद करती थी? माधव राव नारायण।
किसके शासनकाल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध सत्रह सौ पिछहत्तर से बयासी हुआ? माधवराव नारायण के। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध एवं तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के समय मराठा पेशवा था बाजीराव द्वितीय। मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा था बाजीराव द्वितीय। सुमेलित करें। सूची एक में संधि का नाम है और सूची दो में वर्ष है। सूरत की संधि सत्रह सौ पिछहत्तर में, पुरंदर की संधि सत्रह सौ छिहत्तर में, बड़गांव की संधि सत्रह सौ उनासी में, सालबाई की संधि सत्रह सौ बयासी में। तो इसका आंसर होगा एक, दो, तीन, चार। कोड देखते हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। सुमेलित कीजिए। सूची एक में संधि का नाम है और सूची दो में वर्ष है। देवगांव की संधि 1803 में, सुरजी अर्जुन गांव की संधि 1803 में, राजपुर घाट की संधि 1805 में। तो इसका आंसर होगा एक, दो, तीन। कोड देखते हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध 1817 से 18 के दौरान हुई सबसे अंतिम संधि थी कानपुर की संधि। मराठा सचिवालय कहलाता था फाद। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध जो कि अंग्रेजों एवं मराठों के बीच अंतिम युद्ध था का क्या परिणाम हुआ? ऑप्शन देखते हैं। पेशवा का पद समाप्त कर दिया गया एवं बाजीराव द्वितीय को पेंशन याफ्ता बनाकर बिठूर कानपुर के निकट में रहने के लिए भेज दिया गया। यह सही है। पेशवा के प्रदेश पूना को अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया। यह भी सही है। अन्य छोटे छोटे मराठा राज्य कंपनी के अधीनस्थ हो गए। यह भी सही है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा उपर्युक्त सभी। किस मराठा सरदार ने सेना का गठन यूरोपीय ढंग से किया? महादाजी सिंधिया ने। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। सूची एक में राज्य क्षेत्र, सूची दो में संस्थापक हैं। बड़ौदा के गायकवाड़, इंदौर के होलकर, नागपुर के भोसले और ग्वालियर के सिंधिया। तो इसका आंसर होगा एक, दो, तीन, चार। कोड देखते हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। किसने कहा है कि मराठों का उदय आकस्मिक अग्निकांड की भांति हुआ? ग्रांट डफ ने। सत्रह सौ पिछहत्तर से बयासी के प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध का निम्नलिखित में से कौन सा एक परिणाम था? किसी भी पक्ष की जीत नहीं हुई थी। अहमद शाह अब्दाली के भारत पर आक्रमण और पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ने का तात्कालिक कारण क्या था? वह मराठों द्वारा लाहौर से अपने वायसराय तैमूर शाह के निष्कासन का बदला लेना चाहता था। औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथों में था? ताराबाई के। शिवाजी का जन्म कब हुआ था? कब हुआ तथा कब उन्होंने छत्रपति की उपाधि धारण की? सोलह सौ सत्ताईस, सोलह सौ चौहत्तर में। शिवाजी का जन्म सोलह सौ सत्ताईस में और छत्रपति की उपाधि सोलह सौ चौहत्तर में। शिवाजी की मृत्यु के पश्चात उत्तराधिकार के लिए किनके बीच लड़ाई हुई? राजा राम और संभाजी के।
पेशवाई को कब समाप्त किया गया था? 1818 में। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।